तो आज मैं आज आपको बता रहा हूँ होंडा का जो generator रहता है उसके CARBURETOR की सफाई किस तरीके से करते हैं। तो सबसे पहले इसको ओपन करेंगे तो ये दो बोल्ट निकाल लेंगे। निकालने के बाद इसके अंदर जितना सारा पाइप रहेगा वो निकाल लेना, नट निकाल लेना और फिर आराम से इसको ओपन कर लेना। ये इस तरीके से निकल आएगा। तब इसकी किस तरीके से सर्विस करते हैं, क्लीन करते हैं, तो मैं आपको पूरा बताऊंगा। सर्विस करने से पहले आपके पास कुछ इक्विपमेंट होना चाहिए। 10 एम एम का जो स्पिनर रहता है वो होना चाहिए, स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए, एक ब्रश होना चाहिए और एक ट्रे होना चाहिए जिसके अंदर जो भी सामान निकलेगा हम उसको उसके ऊपर रख देंगे। ये CARBURETOR रहता है, इसके अंदर कुछ कोई फंक्शन रहता है, मैं आपको बताता हूँ। ये चोक रहता है, चोक का क्या काम रहता है, ये, ये चोक रहता है। चोक का मेन काम रहता है जब ठंड का समय रहता है उस समय चोक लगाने से क्या रहता है, एयर की सप्लाई कम हो जाती है और पेट्रोल की सप्लाई बढ़ जाती है। इधर से चोक लगाएंगे तो ये छोटा सा पैसेज दिख रहा होगा, इधर से फिर एयर जाती है और फिर इधर से निकलती है। ये रहता है। ये वाला आपको दिख रहा है, ये स्क्रू रहता है, ये बीसी स्क्रू बोलते हैं इसको, वॉल्यूम कंट्रोल स्क्रू बोलते हैं। और ये वाला रहता है, ये आरपीएम स्क्रू रहता है। इसके द्वारा हम एक आरपीएम पर सेट कर देते हैं इसकी पोजीशन, बटरफ्लाई की वाली इसकी पोजीशन हम एक उस पर सेट कर देते। तो इसको हम इसको खोल रहा है तो सबसे पहले ये नीचे के साइड का ये बोल्ट खोलेंगे, आपको दिख रहा होगा। ये 10 एम एम का जो टी स्पिनर रहता है उसकी सहायता से खोलेंगे। इसके बाद इन सबको एक अच्छे से रखना है आपको, कोई भी पार्ट्स कोई भी सामान मिस ना हो। ये रहे। इसके बाद ये फ्लोट रहती है। फ्लोट क्या करती है, इसके अंदर CARBURETOR के अंदर पेट्रोल की सप्लाई को बराबर रखती है। जैसे ही पेट्रोल कम हो जाता है तो फ्लोट वो पेट्रोल को खोल देता है। ये नोब रहता है, उसको भी मैं आपको खोल देता हूँ। ये टिप रहती है, ये इसको अच्छे से साफ करना है। ये टिप रहती है, ये यहाँ पर लगी रहती है। तो इसके अंदर आपको थोड़ा सा कचरा दिख रहा होगा, ये कचरा उसकी वजह से ये ओवर होता है, तो मैं इसको साफ करूँगा। अब इसको ये अंदर ये इसको हम खोलेंगे, एक स्क्रू ड्राइवर लेना, इसके अंदर के जो जेट रहते हैं ना उनको खोलेंगे। खोलने के बाद आपको फिर अच्छे से साफ करना है, सब जेट रहते हैं उनके अंदर का जो भी कचरा रहता है वो आराम से निकल जाए। जी इसके अंदर आपको दिख रहा होगा ये, इनको फिर अच्छे से हवा का प्रेशर से साफ करेंगे। इसको भी खोल लेंगे। तो आपको दिख रहा होगा इसके अंदर थोड़ा बहुत भी कचरा रहेगा वो प्रॉब्लम करेगा, तो उसको अच्छे से साफ करेंगे। ये आरपीएम स्क्रू रहता है, इसको खोलने की ज़रूरत नहीं है। आप क्या करो, आपके पास एक इंजेक्शन या कुछ ऐसी चीज़ रहती है जिसकी वजह से आप प्रेशर से इसको दो दो कोई भी आप इधर से भी आप प्रेशर मारोगे तो निकलेगा, इसको अंदर से देखो इधर से निकलेगा, तो अच्छे से प्रेशर से देना है। फिर इसको अच्छे से साफ करना है।
और फिर थोड़ा बुरुश रहेगा, इसके बाद नीचे इसके अंदर ये जम जाता है, इसको भी बढ़िया से साफ़ करना है फिर। तो बुरुश रहेगा, बुरुश की सहायता से फिर अच्छे से इसको साफ़ करना है। मैं थोड़ा सा स्टॉप करता हूँ साफ़ करने से, पर बुरुश की सहायता से जितना भी सारा कचरा रहेगा, गंदगी रहेगा, वो इसको साफ़ करना है। फिर हवा का प्रेशर रहेगा, उससे प्रेशर देना है, तो इसके अंदर जितने भी छिद्र रहेंगे सब साफ़ हो जाएंगे। फिर इसको अच्छे से कपड़े से पोंछ देना है। अब मैं अभी आप इसको तो बढ़िया से कर रहा है, मैं अब हवा का प्रेशर से साफ़ करके लाता हूँ इसको। तो इसको अच्छे से हवा के प्रेशर से साफ़ करना है। एयर कंप्रेसर हो यदि आपके पास यदि कुछ हो तो इसको साफ़ करने के बाद इसके अंदर देखना है आपको पूरा कि साफ़ हुआ कि नहीं हुआ। देखो छोटे छोटे से पार्टिकल रहते हैं, आपको दिख रहा होगा ये निकला, ये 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 क्या करता है, यदि ये इसमें जमा रहेगा ना तो इसको फ्लोट को बंद नहीं होने देगा, इसकी वजह से CARBURETOR ओवरफ्लो होगा। तो इसको अच्छे से साफ करना है। यहाँ पर जितना भी कचरा रहेगा सबको निकालना है। इसके बाद इनको सबको जो जेट रहते हैं, दिख रहा होगा, जेट को भी अच्छे से साफ करना है। जब साफ करने के बाद फिर इनको अच्छे से फिट करना है। फिर आपको बहुत सारा कचरा निकलता है। थोड़ा बहुत और भी कचरा रहेगा वो भी निकल जाएगा, तो थोड़ा सा साफ कर देना चाहिए। ये टिप रहती है, इसमें देख लेना चाहिए कहीं कचरा तो नहीं जम रहा है। इसके बाद फिर इसको आप, ये बाउल रहेगी, इसकी फ्लोट रहती है, फ्लोट को नीचे की साइड से लगाना है। यहाँ पर इसको ऐसे लगाओगे, ऐसे लगाकर इसको फिर इसके अंदर डाल देना। और इसके बाद लगाने के बाद आपको चेक भी करना है कि कहीं से कुछ ये प्रॉपर तरीके से सेट हुई कि नहीं हुई। जी, इसके बाद इधर से हवा देना है, हवा को एक बार चेक करना है। फिर इसको जेट को फिर अच्छे से साफ कर कर इसके अंदर फिर लगा देना है।
देखना चाहिए थोड़ा फिटमेंट इसका सही है कि नहीं। इसके बाद फिर इसको बाउल को इसके अंदर लगा दो। लगाने के बाद इसके अंदर का कैप लगा दो, तो ये प्रॉपर तरीके से ये फिट हो जाएगा। अब इसका कितना रखना है आपको वॉल्यूम कंट्रोल स्क्रू, उसकी पोजीशन मैं आपको बताता हूँ। इसको फिर अच्छे से टाइट कर देना है। जो वॉल्यूम कंट्रोल स्क्रू रहती ना, इसको आपको अच्छे से फिट करना है और इसकी कितनी पोजीशन रहती है मैं आपको बताता हूँ, जो अच्छा से एवरेज देगी। इसको पूरा बंद करो। बंद करने के बाद ये पूरा बंद हो गया। कितना खोलना है आपको, half, one, one point five, two, two point five, इतने के लगभग खोलना है आपको इसको, यानी 2.5 से लेकर 3.5 के लगभग आपको खोलना है। इस तरीके से आज आपने देखा किस तरीके से होंडा जो GENERATOR रहते हैं उसके CARBURETOR की सफाई होती है। तो और इसके बाद लगाने के बाद आपको अच्छे से चेक करना है, एक बार अच्छे से चेक कर लेना। चेक करने के बाद फिर आपको इसको फिट करना है। फिट करने के बाद इसको चलाना है। यदि थोड़ा बहुत आरपीएम कम होता है इसकी सहायता से आप उसको कम ज़्यादा कर सकते हो। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो thank you for watching this video. Thank you.